नमस्कार साथियों, Law Order and Civil Rights YouTube channel में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। साथियों, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा UGC NET दिसंबर 2018 की जो रिजल्ट है 5 जनवरी 2019 को जारी की गई। उसके बाद से जो नेट और जेआरएफ क्लियर किए हुए हैं उनके लिए सफलता की दरवाज़ा खुलते ही जा रहे हैं। अब बहुत सारे विश्वविद्यालय पीएचडी एडमिशन से संबंधित नोटिफिकेशन जारी कर रही है। इसी कड़ी में छत्रपति शिवाजी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर, जिसे कानपुर विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है, आज 8 जनवरी 2019 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये एकेडमिक ईयर 2019 के लिए ये पीएचडी प्रोग्राम के लिए नोटिफिकेशन है। याद रखिएगा, पीएचडी डिग्री प्रोग्राम के लिए जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन करने की जो तिथि है वो है 8 जनवरी से 11 फरवरी 2019 है। ध्यान रखिएगा, 8 जनवरी से 11 फरवरी 2019 है। और last date of received hard copy of completed application 16 फरवरी 2019 है। यानी कि जो ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उसका आप हार्ड कॉपी भी निकालना है, उनको आप बाई पोस्ट भेजा जाना है। उसकी जो अंतिम तिथि है 16 फरवरी 2019 है। आइए देखते हैं हम डिटेल। यहाँ पर जो एडमिशन प्रोसेस है, ये एडमिशन प्रोसेस देख लीजिए। यहाँ पर एंट्रेंस टेस्ट होगा, एंट्रेंस टेस्ट के माध्यम से होगा, लेकिन एग्जेप्शन यानी कि छूट, एंट्रेंस टेस्ट में छूट किनको मिलेगी? सबसे पहली बात, जो permanent assistant professor, associate professor या professor having the appointment of the substantive post in the teaching department of the university या गवर्नमेंट कॉलेज या government aided college affiliated associated to the university who have completed their probation successfully with an experience of at least 2 years। यदि मान लीजिए यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट में या गवर्नमेंट कॉलेज में या गवर्नमेंट एडेड कॉलेज में, एफिलेटेड कॉलेज में कोई भी यदि दो साल दो साल ये उसका प्रोबेशन सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है, उनको जो है पीएचडी एग्जाम के पीएचडी के लिए एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। दूसरा, एक इंटरनेशनल स्टूडेंट जो एनआरआईस हैं और इनकी जो जो रैंकिंग यूनिवर्सिटी में, यदि इंटरनेशनल रैंकिंग यूनिवर्सिटी में उन्होंने ये जो एप्लीकेबल हैं उनके लिए छूट है। तीसरा चीज़ें, जो UGC NET या जेआरएफ या सीएसआईआर के द्वारा स्कॉलरशिप या टीचर फेलोशिप या नेट सेट कंप्लीट किया है उनको एग्ज़ाम नहीं देना है, एंट्रेंस टेस्ट में छूट दे रखा है। जो गेट स्कोर भी किया है और 95 परसेंटाइल से ऊपर है उनको भी जो है एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा। पहली बात जो है, एंट्रेंस टेस्ट जो होगा उन विद्यार्थियों के लिए होगा जो उनको छूट प्राप्त नहीं है, यानी कि जिनका पीजी में 55 परसेंट है, जिनका पीजी में 55 परसेंट है वो एलिजिबल है उस सब्जेक्ट के लिए। और ये जो 100 multiple choice objective type question आएगा, मैक्सिमम फोर फोर हंड्रेड मार्क्स का होगा, जिसमें से 50 परसेंट रिसर्च मेथोलॉजी से आएगा, 50 परसेंट जो है सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा और वो दो घंटे के लिए होगा। इसमें से उनको जो है 50 परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा, यानी कि 400 अंक में उनको जो है 200 अंक प्राप्त करना जरूरी है। ध्यान रखिएगा, केवल एस सी एस टी के लिए यहाँ पर जो है 50 परसेंट के बदले में 45 परसेंट रखा गया है, यानी कि 5 परसेंट उन्हें छूट है। इस बात को आप समझ लीजिए। यहाँ देखिए वार्निंग भी लिखा हुआ है, candidate are advise to check their eligibility to appear for the this university. The organising institution will not verify your eligibility. Your eligibility will be verified at the time of counselling with original testimonial documents. For any eventuality at the time of admission candidates will be solely responsible. खुद स्वयं रिस्पॉन्सिबल होगा, उनको पहले से ही पता कर लेना है। ध्यान रखिएगा, इसकी जो योग्यता दिया हुआ है वो मास्टर डिग्री में, ये मास्टर डिग्री जो है उसमें 55 परसेंट मार्क्स होना चाहिए, जिसमें वो पीएचडी करना चाहता है उसी सब्जेक्ट में। यहाँ पर एस सी एस टी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए उनका जो है पाँच परसेंट छूट, यानी कि पचास परसेंट चाहिए। यहाँ पर जो है आप इधर ध्यान रखेंगे, आगे बढ़ते जाएं, देखें थोड़ा सा क्या दिया हुआ है। देखिए किन किन सब्जेक्ट में पीएचडी होना तय है। यहाँ पर ये देखिए एग्रीकल्चर में भी है, एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट भी आप पर अप्लाई कर सकते हैं। ये आर्ट्स सब्जेक्ट में क्या-क्या आते हैं, डिफेंस आता है, ड्राइंग एंड पेंटिंग आता है, इकोनॉमिक्स आता है, एजुकेशन आता है, इंग्लिश लिटरेचर आता है, geography, Hindi literature, history, home science, music, philosophy, political science, psychology, Sanskrit, sociology, Urdu. और ये बिजनेस मैनेजमेंट में ये कॉमर्स आता है, ठीक है। उसके बाद में लाइफ साइंस में आता है बॉटनी, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, ये साइंस में आ जाएगा। Botany, chemistry, mathematics, physics, zoology, ये साइंस सब्जेक्ट का होगा। बिजनेस मैनेजमेंट के लिए भी अलग से है, कॉमर्स के लिए भी अलग से है, लाइफ साइंस के लिए भी अलग से है। इसके अलावा मेडिसिन के लिए भी है। और एजुकेशन फॉर एमएड कैंडिडेट के लिए एजुकेशन और एमए एजुकेशन के लिए अलग से है। यहाँ पर फीस के बारे में आपको बता दें कि यहाँ पर जनरल कैटेगरी के लिए पंद्रह सौ रुपया फीस है और एस सी एस टी के लिए एक हज़ार फीस है। यानी कि जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लोग पंद्रह सौ रुपया फीस पे करेंगे और यहाँ पर एस सी एस टी के लोग जो है एक हज़ार रुपया फीस जो है देंगे। यहाँ पर आपको जनरल गाइडलाइन दिया हुआ है। The PhD application form has the has the field online admission, ठीक है। दूसरा, यदि आप ऑनलाइन एडमिशन करेंगे तो आपको जो है उसकी कॉपी निकालना है और उस कॉपी को भेजा जाना है। यहाँ देखिए जेपीजी फॉर्मेट में अपलोडिंग करना है क्या क्या चीज़ें। यहाँ पर देखिए साठ कॉपी ऑफ कलर फोटोग्राम, ठीक है, soft copy of signature, category certificate applicable, tenth twelfth labour marksheet देना है, यूजी मार्क्स यानी कि ग्रेजुएट का जो है आपको डिग्री सर्टिफिकेट देना है, PG marksheet and degree certificate दोनों देना है, मार्कशीट और डिग्री सर्टिफिकेट दोनों देना है। Marksheet of previous semester candidate appearing in the qualified degree exam, यदि फाइनल ईयर में है तो प्रीवियस ईयर का देना है। यदि आप UGC NET JRF के लिए किए हैं या सीएसआईआर नेट जेआरएफ किए हैं तो उसकी जो लेटर होगा, उसकी जो प्रमाण पत्र होगा उसको देना है। सर्टिफिकेट रिगार्डिंग फिजिकल लिमिट जो पीडब्ल्यूडी के लिए उनकी जो सर्टिफिकेट होगा। चौथा पॉइंट कहता है ये model application form is available the making accurate entries in the online application form. Fill in the application form only if you are satisfied about your eligibility for admission to the program. However, more fulfilled of the eligibility criteria does not give guarantee for the admission to the PhD program. University shall not be liable for the ये correctness and authenticity of the information documents provided in the online application. सातवां है the university has the right to cancel at any stage the admission for the candidate who is found admitted to a course to which he she is not entitled being ineligible in accordance with the statutes and regulation in force और it is found that the document submitted by the candidate are not genuine. तो इस तरह से आपका जो है, आपको जो है यहाँ पर इंक्लोजर करना है, जो इंक्लोजर प्रिंट आउट कॉपी देना है इस पते पर आपको जो है भेज देना है और लिफाफे के ऊपर में लिखाना है application for the PhD entrance and name of the subject, तो उसी डिपार्टमेंट में वो पहुंच जाएगा। ध्यान रखिएगा, PhD entrance 2009 related information available in the online application for admission of PhD degree programme 2019 at university website. इसमें जो है दिया हुआ है, इसी हिसाब से आपको अप्लाई करना है। साथियों, आपको ठीक लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चाहे तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दूसरे को निवेदन कर सकते हैं, या खुद स्वयं पहली बार हमारे चैनल में आए हुए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you, नमस्कार।